हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ S.P. Singh और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Smarter EveryDay। तो फ्रेंड्स, हम फिर से लेकर के आए हैं भूगोल के 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह है। इससे पहले हम चार वीडियो में बात कर चुके हैं 200 क्वेश्चंस की, और उसके बाद लेकर के आए हैं 201 से 250 तक, यानी कि 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों के संग्रह की बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए विद बेल आइकन। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि मलेरिया की दवा कुनैन किस वृक्ष से बनाई जाती है? तो आपको बता दें कि मलेरिया की दवा कुनैन सिनकोना वृक्ष से बनाई जाती है। किससे बनाई जाती है? सिनकोना। भारतीय वन संसाधनों के आंकलन एवं विकास के लिए भारतीय वन सर्वेक्षण की स्थापना की गई है। इसका मुख्यालय किस जगह है? तो इसका मुख्यालय देहरादून में है। इसके बाद है, कौन सी वनस्पति समुद्र तल से 3750 मीटर ऊंचे क्षेत्रों में मिलती है? कौन सी वनस्पति? पर्वतीय वनस्पति। गंगा की डेल्टाई प्रदेश सुंदरवन डेल्टा में कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? तो इसमें हमारे सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं। वर्तमान समय में भारत में कुल कितनी प्रतिशत भूमि पर वन पाए जाते हैं? तो इसमें हमारा 20.8 प्रतिशत भूमि पर वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घाना पक्षी अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? तो घाना पक्षी अभयारण्य हमारा किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में। गिर वन, जहां खासकर शेर पाए जाते हैं, किस राज्य में स्थित है? तो गिर वन हमारा गुजरात में स्थित है। दाचीग्राम अभयारण्य किस राज्य में है? तो दाचीग्राम अभयारण्य हमारा जम्मू और कश्मीर में है। फिर कर्नाटक में स्थित बांदीपुर किस लिए प्रसिद्ध है? तो कर्नाटक में स्थित जो बांदीपुर है वो हमारा वन्य जीव अभयारण्य के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि answer C is the right answer. Assam में स्थित काजीरंगा अभयारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये हमारा एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। असम में स्थित काजीरंगा अभयारण्य एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। किस अभयारण्य को जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध माना जाता है? तो जो पेरियार है, पेरियार अभयारण्य को जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध माना जाता है। फिर है, भारत को कितने भूकंप क्षेत्रों में बांटा गया है? तो भारत को पांच भूकंप क्षेत्रों में बांटा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत में कहाँ जागृत ज्वालामुखी पाए जाते हैं? वैरेन द्वीप में। कहाँ पाए जाते हैं? वैरेन द्वीप में। पोंग बाँध किस नदी पर बनाया गया है? तो पोंग बाँध हमारा व्यास नदी पर बनाया गया है। तुंगभद्रा परियोजना कर्नाटक के अलावा किस राज्य की सम्मिलित परियोजना है? ये हमारी आंध्र प्रदेश की सम्मिलित परियोजना है। विश्व का सबसे लंबा हीराकुंड बाँध जो ओडिशा राज्य में है, किस नदी पर बनाया गया है? महानदी पर बनाया गया है। Answer A is the right answer. Salal जल विद्युत परियोजना किस राज्य की नदी पर है? तो सलाल जल विद्युत परियोजना हमारी जम्मू और कश्मीर चिनाब की नदी पर है। नेक्स्ट है कि भारत की सबसे बड़ी नहर योजना निम्न में से कौन सी है? तो सबसे बड़ी नहर योजना हमारी कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना। कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना। किस नदी घाटी परियोजना से सरदार सरोवर बाँध संबंधित है? नर्मदा नदी से। किससे? नर्मदा से। नेक्स्ट है कि चंबल नदी पर स्थित चंबल परियोजना राजस्थान के साथ साथ किस एक और राज्य की संयुक्त परियोजना है? तो ये हमारी मध्य प्रदेश की। किसकी? मध्य प्रदेश की। चंबल नदी पर स्थित चंबल परियोजना राजस्थान के साथ साथ मध्य प्रदेश की भी संयुक्त परियोजना है। राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर एवं गांधी सागर जलाशयों का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो इनका निर्माण चंबल नदी पर किया गया है। फरक्का बाँध का निर्माण किस उद्देश्य की पूर्ति के लिए किया गया था? तो फरक्का बाँध का निर्माण कोलकाता बंदरगाह को ठीक हालात में रखने तथा हुगली नदी में नौवहन को बेहतरीन बनाने के लिए किया गया था। Answer A is the right answer. Nagarjuna Sagar बाँध का किस नदी पर निर्माण किया गया है? कृष्णा नदी पर। गुजरात राज्य में स्थित काकरापारा परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? ताप्ती नदी पर। भागीरथी तथा अलकनंदा मिलकर कहाँ गंगा का निर्माण करती हैं? देवप्रयाग में। भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना पंजाब तथा हरियाणा के साथ कौन से एक और राज्य की संयुक्त परियोजना है? हिमाचल प्रदेश की। किसकी? हिमाचल प्रदेश की। नलकूपों की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में। देश की कितने कितनी प्रतिशत जनसंख्या कृषि पर निर्भर है? सत्तर परसेंट।
किस राज्य में तालाबों द्वारा सिंचित क्षेत्र सर्वाधिक है? तो किस राज्य में तालाबों द्वारा सिंचित क्षेत्र सर्वाधिक हैं? मध्य प्रदेश में। भारत में सिंचाई का मुख्य साधन क्या है? नहर, तालाब या फिर कुआँ या ट्यूबवेल? तो कुआँ या फिर ट्यूबवेल। बहुउद्देशीय परियोजनाएँ मेरे लिए आधुनिक भारत के मंदिर तथा तीर्थ स्थान हैं। यह कथन किसका है? यह कथन जवाहरलाल नेहरू जी का है। फरक्का बाँध का क्या उद्देश्य है? तो फरक्का बाँध का उद्देश्य है कोलकाता बंदरगाह के गाद को साफ करना। चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? चिल्का झील ओडिशा में स्थित है। भारत की किस नहर द्वारा सर्वाधिक भूमि की सिंचाई की जाती है? नांगल। भारत की जो नांगल नहर है उसके द्वारा सर्वाधिक भूमि की सिंचाई की जाती है। नेक्स्ट है, कौन से राज्य में प्रतिशत की दृष्टि से सिंचित भूमि कम है? त्रिपुरा। देश के कौन से राज्य में नहर द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? कौन से राज्य में नहर द्वारा? तो जो पंजाब है इसमें नहर द्वारा अधिक से अधिक सिंचाई होती है। देश के कुल कितने प्रतिशत क्षेत्र पर कृषि की जाती है? तो देश में 46 प्रतिशत क्षेत्र पर कृषि की जाती है। चावल उत्पादन करने में भारत का कौन सा स्थान है? तो चावल उत्पादन करने में भारत का दूसरा स्थान है। गेहूँ की सबसे अधिक औसत उपज किस राज्य में होती है? तो गेहूँ की सबसे अधिक औसत उपज हमारी पंजाब, पंजाब में होती है। खरीफ की फसल की क्या विशेषता है? तो खरीफ की फसल जो है जून जुलाई में बोकर अक्टूबर नवंबर में काटी जा सकती है, यही उसकी विशेषता है। चाय उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो चाय उत्पादन में पहला स्थान है। गन्ने की खेती के लिए सामान्यतः कितनी वर्षा की आवश्यकता होती है? 100 सेंटीमीटर से अधिक की। देश में बोई जाने वाली फसलों में से कौन सी फसल सबसे ज्यादा क्षेत्रफल में बोई जाती है? कौन सी फसल है? चावल। रबर का उत्पादन किस क्षेत्र में अधिक होता है? तो रबर का उत्पादन हमारा जहाँ तापमान अधिक रहता है एवं वर्षा अधिक होती है। कौन सा नकदी फसलों का समूह है? तो नकदी फसलों का समूह है कपास, जूट और गन्ना। भारत का सर्वाधिक गन्ना पैदा करने वाला प्रदेश कौन सा है? तो सर्वाधिक गन्ना पैदा करने वाला जो हमारा प्रदेश है वो है उत्तर प्रदेश।
फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, भारत में सबसे अधिक कपास किस राज्य में पैदा होती है? तो भारत में सबसे अधिक कपास महाराष्ट्र में पैदा होती है। फ्रेंड्स, इस प्रकार से 201 से 250 यानी कि 50 प्रश्नों का जो संग्रह है वो इसमें पूरा हो गया। अब नेक्स्ट में हम शुरू करेंगे दो सौ इक्यावन से लेकर के 300 तक। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।